हेलो बच्चों, आज मैं क्लास फोर के लेसन वन और टू का रिवीजन करवाने जा रही हूँ। बच्चों, ये दोनों लेसन पहले ही करा दिए गए हैं, इनका प्रश्न उत्तर भी करा दिया गया है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप पहले लेसन का याद तुम्हारी आती है कविता को याद कर लिए होंगे, प्रश्न उत्तर भी याद कर लिए होंगे, दूसरे लेसन का भी प्रश्न उत्तर याद कर लिए होंगे। लेकिन फिर भी मैं एक बार फिर से आपको समझाना चाहती हूँ, आप इसे समझने का प्रयास करिए। पहला पाठ है बच्चों, याद तुम्हारी आती है। बच्चों, प्रकृति की इन चीज़ों को देखकर, जैसे सुबह सुबह चिड़ियों का चहकना, कलियों का खिलना, फूलों की खुशबू, बूंदों का गिरना, बिजली का चमकना, बागों की हरियाली और ठंडी ठंडी हवाएँ, ये सब देखकर प्रभु की याद आती है, क्योंकि ये प्रकृति के, प्रकृति की देन है। अब है बच्चों दूसरा पाठ, दो बैलों की कथा। ये वो कहानी है बच्चों, एक कहानी है। जैसे एक झूरी नामक व्यक्ति के पास दो बैल थे, हीरा और मोती। वे दोनों आपस में बहुत मिलजुल कर रहते थे, प्यार से रहते थे। झूरी भी उन्हें बहुत प्यार करता था, वे भी झूरी को बहुत प्यार करते थे। एक दिन झूरी की पत्नी का भाई गया, उन दोनों बैलों को अपने घर ले गया, उनको रूखा सूखा भूसा डाल दिया और बहुत उनको मारता पीटता था। ये दोनों बैल किसी तरह से रात को रस्सी तोड़ाकर गया के घर, सॉरी झूरी के घर भाग गए। झूरी की पत्नी ने जब देखा तो बहुत नाराज हुई। उसने उन दोनों बैलों को रूखा सूखा भूसा डाल दिया, लेकिन फिर भी वे दोनों बैल बहुत खुशी से खा लिए। अगले दिन फिर से गया आया और उन दोनों बैलों को ले गया और खूब मोटे रस्सी में उसको उनको बांध दिया।
इसलिए वे बैल रस्सी को तोड़ नहीं पाए। गया उन बैलों से बहुत काम लेता था और बहुत मारता पीटता था। गया के घर में एक छोटी लड़की थी। वो दोनों बैलों को बहुत प्यार करती थी और उनकी दुर्दशा देखकर बहुत दुखी होती थी। एक दिन उसने रस्सी खोल दिया और दोनों बैल भाग निकले। रास्ते में आते समय बैलों ने हरी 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 मटर देखी। वे मटर खाने लगे। तो उस खेत के मालिक ने उनको पकड़ा और काजी हाउस में डाल दिया। काजी हाउस में बहुत सारे गधे, बकरियाँ, भेड़ें आदि थे। दोनों बैलों ने दीवार तोड़कर उन सभी जानवरों को बाहर निकाल दिए, लेकिन स्वयं वहीं रह गए। जब बाद में काजी हाउस के रखवाले ने जब उनको देखा तो उन दोनों बैलों की नीलामी कर दी। एक व्यापारी ने उन दोनों बैलों को खरीद लिया। जब व्यापारी लेकर जाने लगा बैलों को तो उन्हें रास्ता जाना पहचाना लगा और वो समझ गए कि हम अपने घर की तरफ़ हैं और वे भागकर झूरी के पास पहुँच गए। व्यापारी भी उनके पीछे पीछे वहाँ पहुँचा, लेकिन बैलों ने दौड़कर उसको भगा दिए। उसके बाद झूरी और उसकी पत्नी उन बैलों को फिर से रख लिए और उनको बहुत प्यार किए। तो बच्चों, मनुष्य हो या जानवर, सभी प्रेम चाहते हैं, प्यार के सभी भूखे होते हैं। इसलिए हमें किसी के साथ भी दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए, प्रेम के साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। बच्चों, अभी मैं ये भी बताना चाहूँगी आप लोगों से कि आप पूरे समय घर में हैं।
और आपको पर्याप्त समय मिल रहा है। इसलिए जिनकी राइटिंग अच्छी नहीं है, जो अच्छे से पढ़ नहीं पाते हैं, जिनकी रीडिंग अच्छी नहीं है, वे प्रतिदिन एक पेज राइटिंग लिखें, सुंदर सुलेख लिखें और इंग्लिश का हो या हिंदी का हो, जिनकी रीडिंग अच्छी नहीं है, वो प्रतिदिन एक लेसन रीडिंग करें। और आप लोग जब अच्छे से मेहनत करेंगे छुट्टियों में, राइटिंग सुधार लेंगे, अपनी रीडिंग सुधार लेंगे, तो जो अध्यापक आपको पढ़ाते हैं, जो आपको क्लास थ्री में पढ़ाए हैं और वो क्लास फोर में भी पढ़ाएँगे, तो आपकी अगर राइटिंग देखेंगे कि इतनी अच्छी है तो बहुत खुश होंगे और आपकी तारीफ़ करेंगे, तो आपको कितना अच्छा लगेगा। और रीडिंग भी अगर आपकी बहुत अच्छी हो जाएगी तो आपके अध्यापक ज़रूर आपकी तारीफ़ करेंगे, क्योंकि सभी अध्यापक सभी बच्चों को समझते हैं कि कैसे पढ़ते हैं, कैसे लिखते हैं, उनकी राइटिंग कैसी है, उनकी रीडिंग कैसी है। अगर ये सब बातें आप सुधार लेंगे, ये इन सब चीज़ों को आप सुधार लेंगे, तो आपके अध्यापक को कितना अच्छा लगेगा और आपकी तारीफ़ करेंगे, तो आपको सुनने में कितना अच्छा लगेगा। हर तरफ से आपको अच्छा लगेगा कि आप में सुधार भी हो जाएगा और आप प्रशंसा के पात्र भी बनेंगे।